हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम एक पेंटर की कहानी पढ़ेंगे जिसके कि हाथ नहीं होते हैं और किस तरह से वो हौसला रखता है। तो अख्तर जो है वो एक यूपी के ईस्टर्न पूर्वी यूपी के एक छोटे से कस्बे में रहता था और जब वो पैदा हुआ था तो उसका परिवार एक साथ इकट्ठा हुआ, उन्होंने बहुत सारे सेलिब्रेशन किए और क्योंकि वो अपने फादर का पहला बेटा था तो उस इसलिए उसके लिए बहुत सारी प्रार्थनाएँ की गई थी और बहुत सारे गरीबों में दान दिया गया जब वो पैदा हुआ। तो he was a quick at learning, वो बहुत जल्दी सीख जाता था कोई भी चीज़ और उसको पता था कि बोलना और चलना वो सब बहुत जल्दी सीख गया था और वो जल्दी ही उसे वो स्कूल जाने योग्य हो गया था। और जब वो बहुत और वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट विद्यार्थी था, बहुत ही ज़्यादा होनहार था पढ़ाई में और सब उसके जो टीचर्स थे उन्होंने भी ये महसूस किया कि वो बहुत जल्दी सीखता है कोई भी चीज़ और किसी भी चुनौती को बहुत ही बहादुरी से लेता है। उन्होंने क्योंकि वो मैथ्स में भी बहुत अच्छा था और उसने लेकिन ड्राइंग उसको कभी भी खुश नहीं करती थी, मतलब ड्राइंग नहीं उससे अच्छी आती थी। तो एक दिन वो एक मेले में गया अपने परिवार के साथ और वो उस जगह पर बहुत ही ज़्यादा कलर थे, रंग बिरंगे थे और बहुत ही ज़्यादा त्यौहार का माहौल था। तो वहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट आते थे। टूरिस्ट ने उस मेले जो टूरिस्ट थे वो उस मेले में अट्रैक्ट होते थे, आकर्षित होते थे क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे म्यूजिशियन थे, एथलीट थे, लोक नृत्यकार थे, व्यापारी थे और बहुत सारे कॉमेडियंस थे। तो वहाँ पर बहुत सारे स्टॉल भी थे अलग अलग मसालेदार खाने के, बहुत सारे खिलौने, हैंडीक्राफ्ट की चीज़ें, ज्वेलरी, कपड़े और बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर बेची भी जा रही थी। तो अख्तर को वो अपना एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा याद है। उसके पिता उसको सॉफ्ट टॉय दिलाते थे, खरीद के दी उसको कैंडीज, टॉफ़ी और शरबत, ये सब उसके पापा ने उसको खरीद के दिया। लेकिन जब वो अपने घर के लिए वापस जाने लगे तो अख्तर ने देखा कि वहाँ पर कुछ इलेक्ट्रिक कार हैं जो फर्श पर एक दूसरे को हिट कर रही हैं, टक्कर मार रही हैं। तो वो अचानक से उनको देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो गया और अचानक से उसने अपने पापा से कहा कि वो उसको छोड़ दें और उसको राइड करनी है उन कार पे। लेकिन उसके पिताजी ने उसको मना कर दिया। वो उसके सामने गिड़गिड़ाया और उनके घुट आ, मतलब घुटनों के बल बैठ गया। तो अख्तर ने जब देखा कि उसके पिताजी उसको छोड़ नहीं दे नहीं रहे हैं तो उसने सोचा कि वो एक आ, उसने मूवमेंट किया और वहाँ एक क्षण में वो वहाँ से भाग गया और उस फर्श पर कूद गया जहाँ पर दूसरे बच्चे कार में राइड कर रहे थे। तो उस फर्श पर वहाँ पर वो वहाँ पर तारों में करंट था, उस फर्श पे जो तार बिछे हुए थे, और अख्तर उन इलेक्ट्रिक शॉक पकड़ लिया, बिजली का करंट पकड़ लिया और उसका पूरा शरीर जो था वो करंट से कांपने लग गया। और उसके माता पिता जो थे उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई और एकदम से शौक धक्का लगा। उन्होंने अपने बेटे को इस हालत में जब देखा तो वो उस जगह के जो मालिक हैं उसके पास गए जल्दी से और उन्होंने बिजली काटने का वहाँ से जल्दी से बिजली कटवाई और अख्तार जो था वो फर्श पे गिर गया। उसका पूरा परिवार जल्दी जल्दी उसको उठाकर वहाँ से ले गए और वो सब बहुत ज़्यादा डर गए थे और परेशान हो गए थे। उसका पूरा परिवार उसको हॉस्पिटल में गए उसको लेकर के। अख्तार ने, अख्तार को आईसीयू में एडमिट कर दिया गया और पाँच दिनों के बाद उसकी कंडीशन इस तरह से क्रिटिकल से नॉर्मल कंडीशन में आ गया। लेकिन उसका हाथ जो था वो उसके शरीर से काट दिया गया था कोहनी से ऊपर का। तो अख्तार जो था वो इस सदमे में पहुँच गया और उसका परिवार भी बहुत ज़्यादा परेशान था। तो उसके पेरेंट्स ने, उसके माता पिता ने उसको हर एक तरह से खुशी करने के लिए हर एक डील करी उसको बोलने, बट लेकिन वो कुछ बोला नहीं। कुछ दिनों के बाद जब वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गया, छूट गया, तो he lived at the same place.